Guys welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Rachna Pathak और आज हम जानेंगे इस video में पूरे आठ आठ हनी के बेनिफिट्स। तो चलिए जानते हैं कैसे कैसे आपको यूज़ करना है हनी को, जिससे आपके skin में बहुत ही अच्छा निखार आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
हमें चाहिए थोड़ा सा ग्राम फ्लोर यानी बेसन। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी वन टेबल स्पून हनी। हनी में होता है एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ जो हमारे skin को डीपली क्लीन करने के साथ साथ ब्राइटन अप और हेल्दी बनाने में हमारी हेल्प करता है। अब इस मिक्सर को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद वन से टू मिनट तक ऐसे मसाज करूँगी, देन वॉश ऑफ। आप इसे रेगुलर फेस वॉश की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है एक्ने ट्रीटमेंट। इसके लिए हमें चाहिए सैंडलवुड पाउडर मतलब चंदन पाउडर, वन टेबल स्पून हनी, दोनों को मिक्स करके एक क्यूटिप की हेल्प से आपके फेस पे जहाँ जहाँ पिंपल एक्नी है वहाँ वहाँ लगा के and leave it overnight. Next है सनबर्न। थोड़ा सा हनी लेना है, उसके बाद इसमें थोड़ा सा एलोवेरा मिक्स करना है, दोनों को मिक्स करके अफेक्टेड एरिया पे आप लगा लेंगे जस्ट लाइक ऐसे, देन वॉश ऑफ। अगर आपका लिप बाम ख़त्म हो चुका है तो आपके लिए बेस्ट है honey. Honey can help moisturise your lips and protect cracked lips from infection. अब बात करते हैं नेक्स्ट है की फेस स्क्रब की। हमें चाहिए थोड़ा सा शुगर, उसमें मैं ऐड करूँगी वन टेबल स्पून हनी, देन दोनों को मिक्स कर लेना अच्छे से। उसके बाद अब चेहरे पे अप्लाई करूँगी। जेंटल हाथों से आपको मसाज करना है। धीरे धीरे मसाज करने के बाद दस से पंद्रह मिनट तक आप इसे ऐसे ही छोड़ दें। ये हमारी skin से डेड सेल्स को रिमूव करता है और हमारी skin को बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइज रखता है।
Next hack pigmentation uneven skin tone की करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए टू टेबल स्पून honey. Next इसमें ऐड करना है हाफ लेमन एंड कॉटन की हेल्प से आपको अफेक्टेड एरिया पे इसे लगाना है और 10 से 15 मिनट तक ऐसा ही छोड़ देना है। उसके बाद नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। नेक्स्ट बात करते हैं ग्लो फेस मास्क की। इसके लिए हमें चाहिए थोड़ा सा हनी। देन इसे आपको अपने चेहरे पे अप्लाई करना है डायरेक्टली ऐसे ही। ये आपके चेहरे को काफ़ी ब्राइटन करता है। ये हमारी skin के लिए बहुत ही अच्छा है। अब बात करते हैं नेक्स्ट हैक की। उसके लिए हमें चाहिए राइस फ्लोर यानी चावल का आटा। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी वन टेबल स्पून हनी। दोनों को मिक्स करके आपको अपने चेहरे पे अप्लाई करना है। देन 10 से 15 मिनट रखने के बाद आपको इसे नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। ये आपके रंगत को काफ़ी हद तक निखारेगी।
वीडियो में मैं आपको पूरे एट यूजेस बताई हूँ हनी के, जो आपकी skin के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करना। बाय।